हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने techno pova 5 pro Android mobile phone में अगर आपके मोबाइल फोन का वाईफाई जो है कनेक्टेड होने पर भी वाईफाई का इंटरनेट नहीं चल रहा है तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहला प्रोसेस आपको करना क्या है, देखिए आपके फोन में ना ये फाइल का ऐप होता है, ये गूगल फाइल का ये ऐप होता है, इसे ओपन करना है। इसमें आपको है ना नीचे की साइड ऐप्स का ये ऑप्शन टैप करना है। इसके अगले पेज में सबसे ऊपर सिस्टम ऐप पे टैप करना है। अब यहाँ पर आपको ना नीचे आना है, इसमें आपको ना नीचे की साइड ना एक ऑप्शन मिलेगा मेटा सर्विस का, मैं आपको दिखा देता हूं। ये वाला मेटा सर्विस के ठीक सामने आपको थ्री डॉट पे टैप करना है, तो आपका ये पेज आता है। इसमें ऐप इन्फो का ये ऑप्शन टैप करना है। अब आपको इस पेज में स्टोरेज एंड कैच का ये ऑप्शन टैप करना है। यहाँ पर आपको नीचे क्लियर कैच का ये ऑप्शन टैप करना है, तो आपका ये कैच के सामने वाला डेटा जीरो हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए आपको करना है कि आपको बैक पेज पे जाना है। ठीक है ना, बैक पेज पे आपको ऊपर की साइड आना है। यहाँ पर आपको ना एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा यहाँ पे एंड्रॉइड सिस्टम। ठीक है, ये वाला एंड्रॉइड सिस्टम के ठीक सामने थ्री डॉट पे टैप करना है, आपका ये पेज आता है। इसमें ऐप इन्फो का ये ऑप्शन टैप करना है। अब आपको इसमें स्टोरेज एंड कैच पे टैप करना है। यहाँ पर आपको नीचे क्लियर कैच का ऑप्शन टैप करना है, तो आपका ये कैच के सामने वाला डेटा जीरो हो जाएगा। अगला काम करना क्या है, देखिए दोस्तों आपको अपने अपने फोन को है ना एक बार रीस्टार्ट जरूर करना है। ठीक है, अगला काम ये करना है कि मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि अपडेट है या नहीं है। पहले तो फोन का इंटरनेट आप चालू रखिए, इसके बाद फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सबसे ऊपर सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में सिस्टम अपडेट आपको लिखना है। आपको नीचे की साइड सिस्टम अपडेट का ऑप्शन आता है, इसे टैप करना है। अब आपको इस पेज में नीचे ऑनलाइन अपडेट पे टैप करना है, तो आपको इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप करके फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट करना है। ठीक है, अगला काम करना क्या, मोबाइल फोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करना है। इसके लिए फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सबसे ऊपर सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे ऑप्शन शो होता है reset wifi mobile and Bluetooth, इसे टैप करना है। इस पेज में आपको reset wifi mobile and Bluetooth पे टैप करेंगे तो आपको इस वाले पेज में नीचे रीसेट सेटिंग का ये ऑप्शन टैप करना है। अगले पेज में दोबारा से रीसेट सेटिंग पे टैप करना है, तो आपको थोड़ी देर में यहाँ पे नीचे लिखा हुआ आ जाता है network setting have been reset. इस तरीके से फोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करना है। ठीक है, अगला काम करना है क्या, मोबाइल फोन को रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी काम नहीं करते तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए फोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। सबसे ऊपर सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे की side erase all data factory reset का ऑप्शन शो होता है, इसे टैप करना है। आपका फोन डायरेक्टली आपको सेटिंग में लाएगा। फैक्ट्री रीसेट पे टैप करेंगे तो इससे आपका फोन जो रीसेट हो जाएगा और आपके मोबाइल फोन का जो वाईफाई का इंटरनेट नहीं चल रहा है ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या आप अपने फोन के डेटा का बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद फोन को रीसेट करना है। ठीक है, तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज करना है, इससे आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी।